हेलो स्टूडेंट वेलकम तू दी चैनल सो स्टूडेंट जैसा कि आपको पता है कि हमने अपना एक यूनिट स्टार्ट किया था ड़ेज मनी और बैंकिंग तो हम अल्री इसमें तीन वीडियोज अप्लोड कर चुकी हैं पहला पार्ट था हमारा मनी दूसरा पार्ट था हमार फंक्शन्स ऑफ कमर्शल बैंक नेक्स्ट था हमारा पार्ट क्रेडिट क्रियेशन बाय कमर्शल बैंक आज का जो हमारी वीडियो है वो है फंक्शन्स ऑफ सेंट्रल बैंक के फंक्शन्स क्या के होते हैं कौन कौन से फंक्शन्स परफॉम करता है सेंट्रल बैंक और सेंट् banking system की क्या है एक super power है इसके पास okay इसके पास पूरी supreme power है ठीक है तो central bank है it is an apex institution in the banking and financial structure plays a leading role in organizing organize करता है हर एक चीज को banking system को regulate करता है money supply को supervise करता है सारे के सारे banks को और financial institutions को and developing the banking and financial system of a country किसी भी country के financial or banking system को क्या करता है develop करता है कौन central bank हर country का अपना क्या होता है central bank होता है हमारे country का central bank कौन सा है RBI Reserve bank of India अगर हम इंग्लेंड की बात करें तो bank of England है अगर हम USA की बात करें तो वहाँ पर क्या है federal bank तो हर country का अपना एक अलग क्या होता है Central Bank होता है हमारे country के Central Bank का नाम के Reserve Bank of India commercial banks बहुत चारे होता है लेकिन Central Bank के होता है एक ही होता है तो इसलिए बोलते है इनको Supreme Soul Authority इनके पास कहा है Soul Power है यह अकेले है यह Single है ठीक है Next है हमारे पास Central Bank of different countries क्या है इंडिया का RBI है England का Bank of England है USA का का है Federal Bank Federal Bank functions of Central Bank कि कौन-कौन से functions को perform करता है Central Bank सबसे पहला है Monopoly over note issue अब Monopoly over note issue का मतलब क्या है कि RBI के पास एक Soul Power है 2 issue और print the currency note कहां से कहां तक के notes issue कर सकता है प्रिंट कर सकता है rupees 2 2 रुपे के note से लेकर कहां तक 2000 रुपे के note तक को कौन issue और print कर सकता है RBI, except किसको छोड़कर except 1 रुपी note और coins एक रुपे के note को छोड़कर और coins को छोड़कर सारे के सारी currency को print और issue कौन करेगा RBI करेगा, चीक है bankers bank, क्या है bank को का यह bank है advisor and banker to the government bank का क्या है, advisor है और क्या है, गवर्मेंट का क्या है advisor है, और क्या है, banker है गेट credit कोन करता है, commercial bank तो मैंने आपको बता था, central bank पपा है और commercial bank के वो बच्चा है अगर बच्चा बिगड़ दाता है, पैसे ज़्यादा खर्च करता है तो उसको control कोन करता है पपा जी क्या करता है, उसको control करते है तो controller of credit ठीक है, तो उसमें सबसे पहले हमारे पास अभी हमने देखा था, monopoly over note issue monopoly over note issue तो monopoly पार सिर्फ किसके पास है यह central bank के पास है, to issue और print the currency note from rupees to 2 rupees 2000 note except 1 rupee note and coins तो give the sole monopoly of issuing the currency इसके पास क्या है, कि एक sole monopoly है, these notes circulate throughout the country as a legal tender यह क्या है, यह जो note है यह क्या है, क्या है, circulate होते है पूरे entire economy में, is a legal tender legal tender का मतलब क्या है, इनकी अपनी value है ठीक है, कोई भी इनको accept करने से मना नहीं कर सकता, no one can deny to accept it, कोई भी इनको accept करने से मना नहीं कर सकता है reasons, reasons क्या है, okay, reason क्या है reason क्या है, bring about uniformity in note circulation देगो okay, sole authority, central bank को sole authority क्यों दी गई, okay अगर central bank के पास sole authority नहीं होती तो हमारे यहाँ जो currency note है ठीक है, उनके अंदर uniformity नहीं होती कोई गांधी जी के रहेगा, किसी और का photo लगा हर कोई अपनी मर्दी से पता चला, अपना ही photo हर bank ने, अपने manager का, अपने जो भी control over money supply, तो direct control किसको दे दी है, हमने, central bank को दे दी है, कि आप इसको क्या करोगे, control करोगे, ठीक है next है हमारे पास, banker and advisor to the government, यह क्या है, government का banker है, और क्या है, advisor है, यह कैसे काम करता है, bank act as an agent, यह जो central bank है, किसकी तरह काम करता है एक agent की तरह काम करता है, sales and buys foreign currencies on behalf of the government, government के बहाफ पर जो foreign currencies है, उनको क्या करेगा, sell करेगा, buy करेगा, issue new loans etc on behalf of the government, government के बहाफ पर क्या करेगा, new loans को क्या करेगा, issued करेगा, as a advisor, advisor, advisory है, यह advisor देता है कि इसको, banks को भी देता है, government को भी देता है, तो advice to the government on financial, monetary matters and various economic policies, कि जो 90 economic policies आएंगी हमारे economy में या जो भी हमारी financial और monetary matters है उनको क्या करता है उनके लिए advice करता है जैसे GDP low चली जाए या कभी बहुत ज्यादा recession आजाए या बहुत ज्यादा हमारे पास depression period आजाए या inflation period आजाए तो इसमें कौन help करता है हमारी कौन help करता है that is central bank next banker to the government to receive the deposits of cash checks etc from the government तो government को क्ये करता है deposits को accept करता है किस form में करता है वो cash हो सकता है checks हो सकते हैं और drafts हो सकते हैं extends loan okay provides short term credit to the government by printing money against it security bills to finance government deficit next bankers bank to maintain deposits of commercial bank commercial bank में देखा था क्योंके deposits को कौन maintain कर रहा था central bank तो commercial bank के deposits को कौन maintain करता है यही हमारा central bank next step provides guidance to all banks and regulates their activities क्या करता है जो भी commercial banks है उनको क्या करता है guidelines provide कर रहाता है उनके financial matters में बताता है सारी की सारी guidelines देता है as a supervisor यह supervisor भी है bank licensing branch expansion liquidity of assets management related to amalgamation and liquidation periodic inspection of banks क्या करता है उनको supervise करता है देख रेक करता है आपके expansion को periodic inspection of bank जो भी आपके commercial bank का उनका periodic क्या होता है timely क्या होता है inspection होता है तो कौन करता है इसको supervise किसके supervision में होता है central bank के supervision में होता है related to amalgamation and liquidation किसी का amalgamation हो रहा है कोई क्या हो रहे है लिक्क्यू रेट हो रहा रहा है बनाद desaf貌 ये लिएक बैंग के और हुरी हम और ह Вас जबंग क्वेश्थ में यह फिननिसील मैंटर श्रताइव कहुण ब्ल में संट्रल बैंक कौन है access reserve with the central bank to meet any clearing due to settlement with other banks the surplus funds with the central bank can be used make advances to bank if temporarily in need of funds acting as a lender of the last resort it is that if a commercial bank fails to get financial accommodation from anywhere other commercial bank कहीं fail हो जाए अगर commercial bank कहीं fail हो रहा है किसी के लिए कि वो क्या नहीं कर पा रहा वह उसको कहीं और से पैसा नहीं मिल पा रहा है किसी भी financial institution से किसी भी जगा से उसके पास पैसा नहीं आ पारा है तो इसका मतलब किस के पास जा सकता है central bank के पास जा सकता है अब central bank क्या करेगा उनसी कह कर देगा लेकिन कुछ नकुछ securities अपने पास रखेगा इसलिए बोला गया जब commercial bank के पास कोई भी chances नहीं होते, कहीं इसे पैसा आने के, तो वो last में किसके पास ले आता है, central bank के पास, clear, okay, next is clearing house of transfer and settlement, clearing house of transfer and settlement, clear and settle claims, okay, clear and settle claims, तो ये क्या है, RBI के करता है, central bank के करता है, settle करता है किसको, claims को, between commercial banks related to checks and demand drafts, by making transfer entries in their accounts, okay, controller of credit, controller of credit, it is the most important, it is the most important function performed by central bank, ये बहुत important function है, जो कौन perform करती है, central bank perform करती है, so student, मैं चाहता हूँ कि इस पे एक separate video बनाऊ, okay, separate video बनाने का मतलब के, इस पे एक एक चीज मैं आपको बताऊँगा, कौन कौन से instruments है, qualitative, quantitative, ठीक है, क्या impact पड़ता है, inflation के time, deflation के time, इसके लिए मैं आपको एक बिल्कुल separate video बना के दूँगा, student, so इस video में हमने क्या देखा, functions of central bank, except कौन सा controller of credit, उसके लिए मैंने बताए, आपको separate video बताएंगे, so student, I hope आपको वीडियो पसंद आई हो, अगर आपको वीडियो पसंद आई है, ठीक है, अब होता क्या है, basically, कि अगर आपको पस proper notes होंगे, तो आप short time में उन सारी चीज़ों को tackle कर सकते हैं, इसलिए अपने हाथ से खोदी, अपने self notes prepare के दिए, ताकि जब आप revision करें, तो आपको उसमें ज्यादा helpful रहें, so student, thank you, thank you very much.